एक साल पहले हमने कन्या कुमारी से कश्मीर तक भारत जोड़ो यात्रा की थी चार हजार किलोमिटर हम चले हजारों लोग लाकों लोग एक साथ मिलकर भारत जोड़ने के लिए समुंदर से हिमालय की बरफ तक चले कि बुलने दीजे कि आप नारे बाद में देश में बीजेपी और रसस नफरत और हिंसा पहला रही है एक दर्म को दूसरे दर्म से लड़ाती है एक जात को दूसरी जात से लड़ाती है और हिंसा देश में फैलाती है चार हजार किलोमीटर में मैंने हजारों युवाओं से किसानों से छोटे वियापारियों से बात की साथ घंटे हम चलते थे पंद्रा मिनट शाम को ऐसा भाशन होता था और लोगों ने मुझे सिर्फ दो तीन बात बोली सबसे पहले हर प्रदेश में बेरोजगारी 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 जहां भी आप देखो बेरोजगारी दिखेगी युवाओं से बात करो यह कहते राहुल जी 5-6 लाक रुपए 10 लाक रुपए हमने प्राइवेट युनिवर्शिटी और कॉलेजज गौ दिया है हमने सोचा था मैं यह जनदा ताई है हमने सोचा था कि यह जो हमने 5-6 लाक रुपए प्राइवेट कॉलेज और यूनिवर्सिटी में डाला इससे हमें एक डिग्री मिलेगी और डिग्री से हमें रोजगार मिलेगा हमने रोजगार पाने के लिए यह शिक्षा लिए है यह कॉलेज की डिग्री मेडिकल डिग्री लीकल डिग्री यह हमने ऐसे नहीं लिए हमने यह रोजगार पाने के लिए लिए और पांच-छे लाग-दस लाग खश करने के बाद हमें पता लगता है कि प्राइवेट कॉलेज और यूनिवर्सिटी वालों ने हमारा पैसा ले लिया एक कागज हमें पकड़ा दिया और हिंदुस्तान में उस कागज का कोई मतलब नहीं क्योंकि उस कागज से हमें रोजगार तो नहीं मिलता दूसरों में का राहूल जी हम पढ़ते हैं और फिर एक्जाम के दिन एक्जाम के दिन पेपर लीग हो जाते हैं और युवाओं के मॉबाइल फोन पे मॉबाइल फोन पे हमें दिखते हैं मॉबाइल पे हमें दिखते हैं मतलब हमने 6-7 लाग रुपे डाले हमने मेहनत की और किसी चोर ने पेपर चुरा के सेंट परसेंट मार्क ले लिए अब जब यह मेरे पास आते थे नहीं सुनो सुनो डिस्कर्ब मत करो जब भी मेरे पास यह आते थे युवा आते थे कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर हर प्रदेश में मैं उनसे पूछता था भईया एक बात बताओ पूछना नहीं चाहिए मगर मैं पूछता था भईया मुझे बात बताओ तुमारी जात क्या है और नब्बे परसेंट लोग कोई मुझे के में पिछड़ा हूँ कोई मुझे के में धलित हूँ कोई में के में आदिवासी हूँ और जब जेनरल कास वाला मेरे पास आता था मैं पूछता था भईया तुमारे माता पिता अमीर है या गरीब वो कहता था गरीब है तो फिर मैंने पता लगाया मैंने काई यहां पे यात्रा में मुझे पिछड़े लोग दलित लोग आदिवासी गरीब जनरल कास के लोग मिल रहे हैं मैंने पता लगाई कि भाईया ये देश में हैं कितने ये देश में 10% 20% 30% 40% 50% ये हैं कितने सडक पत मुझे यही दिख रहे हैं और कोई दिखी नहीं रहा पता लगाया सरकार कहती है हमें नहीं मालूब मैंने का आपको कैसे नहीं मालूब सरकार कहती हमें नहीं मालूब मैंने पूछा पिछड़े कितने हैं हिंदूस्तान में हमें नहीं मालूब दलित कितने हैं हिंदुस्तान में हमें नहीं मालूँ आदिवासी कितने हैं हमें नहीं मालूँ जेनरल कास के घरीब कितने हमें नहीं मालूँ मैं आपसे पूछने चाहता हूँ देश में पिछड़े वर के लोग कितने हैं बताओ बताओ कितने है पचास परसेंट आपका नाम क्या है पूरा नाम गोविन सिंग जाटव जी पिछडी जाट के पचास परसेंट आपने कहा ठीक है दलत कितने पंदरा परसेंट आदिवासी कितने आथ परसेंट पचास पंदरा रात कितना हुआ 70 परसेंट अबादी दलत आदिवासी पिछडे भया शांट हो जाएं डिस्कर मत कीजिए अब यहां मैं भीड में पूछना चाहता हूँ यहां पे पिछडे लोग कितने हाथ उठा की दिखाओ यह देवा 50% दलित कितने हाथ उठा की दिखाओ आदिवासी यहां कम है ठीक है अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ यहां पे मुझे भीड में पिछड़े और दलित तक्रीबन 50-60% दिख रहे हैं ठीक है अब मैं आपसे पूछने चाहता हूं हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में मैंने मालिकों की लिस्ट निका लिए 200 सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट में दलित आधिवासी पिछड़े कितने मालिकों में मैंने लिस्ट निकाली है 200 कंपनियों के मालिक में ना एक दलित ना आधिवासी ना पिछड़ा फिर मैंने क्या किया फिर मैंने कहा फिर मैंने कहा ठीक है भईया ये देश के दलित आधिवासी पिछड़े ये मालिक नहीं बनना चाते तो मैंने पता लगाया मैनेजमेंट में कितने लोग है सीनियर मैनेजमेंट में दलित आधिवासी पिछड़े ती हत्तर परसेंट के कितने बोलो बोलो जीरो एक नहीं है तो जब आप प्राइवेट हस्पताल में जाते हो यहां पे किसी का पैर तुटा तुटा जब आप प्राइवेट हस्पताल में गए आपने पैसा दिया आपने प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाई की जब आपने प्राइवेट कॉलेज उनिवर्सिटी में आपने पैसा दिया, आपने किसको दिया आपने ना डलिट को दिया, ना आदिवासी को दिया, ना पिछडे को दिया और ना अपने जेनरल कास के गरीब व्यक्ति को दिया मतलब आपके जेव में से पैसा निकल रहा है और 2-3% लोगों के जेव में जा रहा है उन 2-3% में ना गरीब जनरल कास का कोई है ना आदिवासी है, ना दलित है, ना पिछड़ा है अब सुनिए, अब आपको होगे मुझे, देखो हम दलित है, हम आदिवासी है, हम पिछड़े है आप हमारे लिए सपना देख रहे हो आप चाहते हो कि कॉर्परेट हिंदुस्तान में हम भी जाए मगर हमें इस सपने को देखने का दम नहीं है आप कह सकते हो, कि हमने हार मान ली राहूल गांदी ये सपना देख रहा है मगर हम में वो शम्ता नहीं है हम में वो दम नहीं है हम में वो कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों के मालिक बने आप कह सकते हो, मैं मानूंगा नहीं मगर आप कह सकते हो तो फिर चलो, आप कंपनियों में नहीं हो, तो फिर मुझे बताओ, मीडिया में आपके कितने लोग, मीडिया में आपके कितने लोग, अब देखो, मैडम आपका नाम क्या है, हाँ, फुरा नाम, हाँ, नीती तनेजा जी है, मीडिया की है, ठीक है, ये न्यूस तक कंपनिय है, आपका नाम क्या है, पुरा नाम क्या है, रक्षा जी, अभी वहाँ आउंगा, अब देखिए, यहाँ पे, माइक, सेल फोन पकड़ी, रक्षा यादव है, विशा यादव, और ये धीशा यादव, जो है, ये हिंदुस्तान की, सबसे बड़ी मीडिया कंपनी की मालिक, कभी नहीं बन सकती है, क्योंकि इसके नाम के पीछे यादव शब्द है, ये नहीं बन सकती है, ये कितना भी पसीना दे दे अपना, कितना भी घून दे दे अपना, ये पिछले बर की है, ये हिंदुस्तान की मीडिया कंपनी की मालिक नहीं बन सकती है, एसे ही ये लड़की, ये दिन भर कैमरा लिए घुमेगी, 24 गंटा कैमरा लिए घुमेगी, मगर जो इसके मालिक इसे कहेंगे, वो इसको दिखाना पड़ेगा, जो ये दिखाना चाहती है, वो नहीं दिखाय जाएगा, क्यों? क्योंकि ये पिछले बर की है, मीडिया में आपका कोई मालिक नहीं, सीनियर मैनेजमेंट में, बड़े पत्रकारों में आपका एक आदमी नहीं, अब मैं कहता हूँ, ठीक है, पिछले लोग के दले दादिवासी लोग, मीडिया में भी नहीं जाना चाहते, चलो मीडिया चोड़ो, प्राइवेट हस्पता हैं बताओ, चुप हो गए, दम नहीं आप में, आप सोय हुए हो, 650 हाई कोट के जज है, 73% आप लोगों की अबादी है, 100 जज, 73% के पास, और वो भी छोटे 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 छोटे, चलो आप मुझे कहोगे, हिंदुस्तान में 73% को, ना कॉपरेट हिंदुस्तान में जगे चाहिए, ना मीडिया में जगे चाहिए, ना कोट्स में जगे चाहिए, तो फिर मैं आप से कहता हूँ, ठीक है बिखाओ, हिंदुस्तान के ब्यूरोक्रेट्स में आपके कितने लोग, 90 लोग हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं, य बठ़ता है तो यह 90 लोग डिसाइड करते हैं कहां पैसा जाएगा आपके प्रधान मंत्री को इन चीजों के बारे में समझ नहीं है उनको नहीं मालूम कि ढता है पैसा कहा कैसे जाता हैूं बचा मैं उनको बारशन देना जानते य। वो नफर वेला ना जानते है भाशत देना चाहते है इसलिए उनको वह बढ़ाया गया है बढ़ाया किसने अद्वै ने अमभानी ने इन लोगों ने छी अब सुनिए नप्वे लोगों में से आपके बजेट का एक एक रुपिया एक एक रुपिया ये नब्बे लोग बाटते है defense में कितना जाएगा अगनी भी और योजना होगी या नहीं होगी नहीं नहीं भाईया बोलो जितना बोलना है आपको नहीं होगी कुछ फर्ट नहीं पड़ता कुछ फरक नहीं पढ़ता आप में कुछ दम नहीं है आप में कुछ दम नहीं है बोलो जितना बोलना है कुछ नहीं होगा अरे भाई सुन लो समझ लो समझ लो समझ लो आपके दिमाग में बात बैठ नहीं रही है आप जितना चिलाना चाहते हो चिलालो जितना आप कहना चाहते हो अगनिवीर नहीं होगा चिलालो कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला आप में धम नहीं है आप में धम नहीं है अगनिवीर होगा अगनिवीर होगा क्यों क्योंकि आदानी चाहता इसलिए अगनिवीर होगा मोधी चाहता है इसलिए अधनी वीर होगा कैसे बो क्या दम नहीं है आप में कैसे नहीं होने देखो हो रहा है आप चिलाते हो और कुछ नहीं करते दम नहीं है आप में 73% में धम नहीं है सुलारक मैं बताऊंगा आपको रास्ता मैं रास्ता बताऊंगा मगर दम नहीं है तुम लोगों में तुम लोग सोय हुए लोगो मैं खुल के तुमारे सामने बोल रहा हूँ तुम लोग सो गए हो 75% हिंदुस्तान का जो बबर शेर है जो इस देश को चलाता है जो इस देश को आगे ले जाता है आप कहो जितना कहना है अगनी वीर नहीं होगा अगनी वीर नहीं होगा नहीं होगा तियातर परसेंट में दम नहीं है होगा कैसे नहीं होगा अधानी ने डिसाइड किया होगा होगा नरेंद्र मोदी ने डिसाइड किया होगा होगा नबे ब्यूरोक्राइस ने डिसाइड कि होगा होगा दम नहीं तुम में अब सुनो अब सुनो 90 लोगों में से आर्मी में कितना पैसा जाता है वो डिसाइड करते हैं स्वास में कितना जाएगा वो डिसाइड करते हैं किसान बिल वो डिसाइड करते हैं नबवे में से आपका कितना, नबवे में से दलेत आदिवासी पिच्णों की कितनी भागीदारी मुझे बताओ, नबवे में से तीन OBC, तीन दलेत, एक आदिवासी, नबवे में से सातव के और सुनो, पता कहां बैठे, बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री में नहीं बैठे defense ministry में नहीं बैठे finance ministry में नहीं बैठे कहां बैठे छोटे से कमरे में बैठे हैं पीछे और उनको कहा जाता हो ए तुम लोग चुप हो जाओ जादा भक्वास मत करो नहीं तो तुम्हारा ACR उड़ा दिया जाएगा ACR समझते हो नहीं समझते Annual Confidential Report जिससे पिछड़े ब्यूरोक्राट्स की दलित ब्यूरोक्राट्स की आदिवासी ब्यूरोक्राट्स की रोज हत्या होती है ACR, नाम समझ लो समझे, चुपो गए समझे अब सुनो 90 में से आपके 3 आपकी अबादी 73% 70% 90 में से 3 आपके आप जानते हो 100 रुपे में से अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे खच करती है आप जानते हो आपकी कित्नी भाविदारिये से 73% जानते हो सौ मेन से 33% की भागीदारी 6 रुपए 10 पैसे 100 रुपए का नोट दियो मुझे 100 रुपए का नोट दियो मुझे मैं ठीक सा समझाऊंगा आज आपको तो समझोगे 100 रुपए का नोट दो 10 रा 100 रुपए का अब 6 पैसे की कोई चीज दो मुझे छे रुपे की चीज़ दो मुझे कोई छे रुपे, छे रुपे निकालो जेब से ये लो, ये देओ छे रुपे, ये लो ये लो, ये लो ये, ये देखो ये बज़ेट में से सो रुपे गए न अगर सो रुपे बज़ेट में खर्च हुए यह है यह है यह आपका यह लोग देखो अच्छी तरह देखो अच्छी तरह देखो इसको यह है तुम्हारी भागिदारी यह कम है इसको तुम्हे उठा के भेग देना चाहिए छे रुपए दस पैसे की भागिदारी है तुम लोगों की अन्याए है यह हर रोज तुम्हारे साथ अन्याए हो रहा है यह लोग सो रुपए अच्छा अब सुनो अब सुनो राम मंदिर का आपने इन्याग्रेशन देखा देखा सबने देखा मुझे बताओ उसमें आपको अधानी दिखा दिखा उसका चेरा देखा अमबानी का चेरा देखा अमिताब बच्चन का देखा अश्वर राय का देखा खोली का देखा किसी किसान का देखा किसी मज़ूर का देखा किसी गरीब का देखा हिंदुस्तान की राश्टपती हिंदुस्तान की राश्टपती आदिवासी है हिंदुस्तान की राश्टरपती आदिवासी है उसका आपने राम मंदिर में चेहरा देखा क्यों नहीं देखा क्यों नहीं देखा किसी डलित का आपने मंदिर में चेहरा देखा किसी पिच्डे का आपने मंदिर में चेहरा देखा तो फिर अब मैं आपको बताता हूँ आपने नरेंद्रमोदी का चैरा देखा आप कहोगे नरेंद्रमोदी पिछड़े बरका आदमी है और मैं आपको बताता हूँ नरेंद्रमोदी जब पैदा हुए गुजरात में वो जेनरल कास के आदमी थे गुझ्रात में 2000 में उनकी जात घाची जात को OBC में डाला गया था नरेंदर मोदी OBC। नरेंदर मोदी जनरल कास्ट के है और नरेंदर मोदी जनरल कास्ट के गरीब लोगों की भी देख़़ाल नहीं करते तो यह मैं आपसे कहना चाहता था मैं आपसे से भी यह कह रहा हूँ आप अगर नहीं चगोगे अगर आप अपना हक नहीं लोगे भू के मर जाओगे आपके जो बच्चे हैं न मैंने देखा वारण नसी में रात को मैंने देखा शराब पिये सड़क पे लेटे हुए थे शराब पिये सड़क पे लेटे हुए थे डिप्रेशन में हैं जानते हैं कि यह कुछ नहीं होने वाला यहां पे अब सुनो अब बात समझो रास्ता अपने मुझसे पूछा मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले एक ही सवाल आपको अपने आपसे पूछना है ठीक है सवाल क्या बताओ मुझे आज जब आप सुबह उठोगे चाहे आप किसान हो मजदूर हो बेरोजगार हो आपको अपने आपसे एक सवाल पूछना है और इस बात को आप गहरी तरीके से समझे गराई से समझे आपको सुबह उठके कहना है ये जो सोने की चिडिया है जिसको हम भारत माता कहते है पुरी दुनिया में इसको सोने की चिडिया कह जाता है इस सोने की चिडिया मेंसे मुझे आज कितना सोना मिला वह यही सवाल है आप सुबह उठो आप किसान हो आप कहो कि मैंने बारत माता के लिए आज अपना कून पसीना दिया मेरी माता ने आज मुझे कितना पैसा दिया यही सवाल है और कुछ सवाल नहीं अब समझाता हूँ आपको सबसे पहला काम गिंती का काम है सबसे पहले देश को बताना है दलित पिछडे आदिवासी इस देश में कितने हैं उसका तरीका जाती जनगरना है अब उसके बार मैं आपको रास्ता बता रहा हूँ मैं करांतिकारी बात कर रहा हूँ इस टेज पे यह आपको हिंदुस्तान के टेलिविजिन पे नहीं दिखेगी क्यूंकि टेलिविजिन अदानी का है पहला कदम होगा जाती जनगरना उसमें जनरल कास्त के कितने गरीब है बैकवर्ड कितने है गलित कितने है आदिवासि कितने है उसके बाद जाती जंगर्ना के साथ एकनॉमिक आर्थिक सर्वे उसके बाद पता लगेगा कि पिछडों के पास इस देश का इतना धन है गरीब जेनरल कास के पास इस देश का इतना धन है अमीर जेनरल कास के पास अरब पतियों के पास इतना धन है पिछडों के पास दलितों के पास आदिवासियों के पास इतना धन है और जिस दिन वो ऐसे उपर लिख दिया जाएगा उस दिन सारे के सारे बबरशेट जग जाएंगे ये रास्ता है अब जब मैंने जाती चंगर्णा की बात की गिंती की बात की नरेंद्र मोधी जी स्टेज पर जाते हैं भाशन देते हैं ऐसे कहते हैं भाईयों और बहनों भाईयों और बहनों देश में सिर्फ दो जात हैं एक गरीब है और एक अमीर है देश में जात नहीं है अरे भाई अगर जात नहीं है तो तुम ओपीसी कैसे बन गए जब जाती जन्गर्णा का समय आया तो नरेंद्र मोदी OPC शब्द को भूल गए जब पैसे का सवाल आया तो नरेंद्र मोदी OPC शब्द भूल गए पिछड़ा शब्द भूल गए कहते हैं दोई जाते नोट बंदी की यह जो सब दुकान नरेंगे को बरबाद कर दिया किसानों को मार दिया तब OPC थे GST लाए पिछड़ों को मार दिया तब OPC थे 14 लाग करोर रुपे उन्होंने अधानी जैसे लोगों का कर्जा माद किया तब OPC थे मैंने जाती चन्गनना की बात की सोने की चिडिया की बात की धन को बातने की बात की तो सिर्फ दोजात हैं नरेंगे मुदी होपी सिन्ही है आप भी बात समझे और मैं आपको बता रहा हूँ ये मीडिया वाले कुछ भी कर ले, कोई भी कुछ कर ले, इस तुफान को नहीं रोका जा सकता, ये आज नहीं तो कल, 73% जग जाएगा, वो आस्ते आस्ते जगेगा, जब वो जगेगा, जब उसको सची चोरी समझ आएगी, तब इस देश में करांती शुरू हो जाएगी, तुफान आ जाएगा, आखरी बात आपसे कहना चाता हूँ, आपका नाम क्या है, हाँ, रिशब क्या, रिशब सिंग उपर आओ, आओ, रिशब सिंग को उपर लाओ, अब मैं आपको हिंदुस्तान की राजनेती, ये पूरा पूरा ड्रामा जो चल रहा है, एक मिनट में सम्झाने जा रहा हूँ, ये है रिशब सिंग, अच्छी तरह रेखो इसको, ठीक है, अब मान लो, मैं रिशब सिंग, हम सब रिशब सिंग का जेव काटने जाते हैं, मान लो, ये ये तु सिक्रेटी वाले हैं, मान लो, यहाँ पे लोगों ने मन बना लिया, इसकी जेव काटनी है, पहला काम क्या करेंगे, पहला काम करेंगे, वो रिशब उदर देख, उदर देख, वो दे अज़े कमिता बच्चन उदर देखो वो देख अश्वरिया रहाए उदर देख वो एक क्रिकेट पहला काम यह फिर उपर रिश्वप सिंग उदर देखेगा उदर देखो यह पीचल बंदा आएगा जेव काट लेगा ठीक है इसका नाम अदानी वो जो यह कर रहा है उसका नाम मोदी और तीसरा यहां पे एक बंदा खड़ा रहेगा भाईया एक मुझे एक डंडा देना देना देखो हाँ यह देना देओ और तीसरा यहां पे एक पीछे होगा एक पीछे होगा वो जोगो में एक दानी ओलती गाइक जीटा यहां पे दंडा लिये खड़ा होगे इसे इसे असे डंडा लिये खड़ा होगे Italy ने ऊत Technical पात की तो तो दंडा अमिच्षा, ED, CBI, Income Tax, पुलीस, यह सब, मैं काशी मंदर गया, बात समझो आप, मैं काशी मंदर गया, मैं शिप को मानता हूँ, मैं काशी मंदर गया, वहाँ पे पुलीस वालों ने क्या किया, सारे मोबाइल फोन हटा दिये, एक मोबाइल फोन अंदर निया ने दिया, क्यों, क्योंकि वो नहीं चाते, कि रावल गांदी की शिप मंदर के अंदर फोटो दिख जाए, उसके बाद, वारा नसी में, सारा सारा सेल फोन का जो नेटवर्क है, उसको डाउन कर दिया, लोग मतलब वीडियो ले रहे हैं, वो वीडियो ना फिलाएं, आप देख ले ना, यह तो मैंने भाशन दिया ना, मीडिया में नहीं दिखेगा, दिख नहीं सकता, यह सोशल मीडिया में पहलाओ आप, सोशल मीडिया में दिखेगा, मीडिया में नहीं दिखा, अच्छा सोशल मीडिया को भी, वो अमरीका से कंट्रोल कर रखा है, तो यह मैं आज आप से कहने आया था, मेरा काम, 73 परसेंट को, हिंदुस्तान की सोने की चिडिया का धन दिलवाने का है,